Hello everyone, welcome to the Throttle Customs. तो आज हम honda Activa का Engine Oil चेंज करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले इसके लिए ऑयल ड्रेन बोल्ट को ओपन करना रहता है, जो हमने कर लिया है। और देखिए हमने बोल्ट को रिमूव कर दिया है, तो इंजन से जो ऑयल है वो पूरा हम टब में कलेक्ट कर रहे हैं। आप ऑयल का कलर देख सकते हैं,
Press the bell icon to never miss an update from the Throttle Customs.
एकदम डार्क हो चुका है, ऑयल पूरा ब्लैक हो चुका है, यानी ऑयल जल चुका है। honda Activa का Engine Oil हर 5000 किलोमीटर के बाद चेंज करवा लेना चाहिए और ये प्रोसेस साल में एटलीस्ट दो बार करवानी चाहिए, जिससे कि इंजन की वर्किंग एकदम सही रहे और इंजन में कोई भी प्रॉब्लम ना आए। एंड में आप गाड़ी को थोड़ा सा टिल्ट भी कर सकते हैं, जिससे कि सारा ऑयल निकल जाए। तो हम यहाँ पे Wurth कंपनी का ten W thirty engine oil use करने जा रहे हैं, यही कंपनी रिकमेंड करती है। तो हमने फनल लगा लिया है और अब हम Wurth के Engine Oil को ओपन करने जा रहे हैं। तो आप देख सकते हैं हम इसको ओपन करने जा रहे हैं। यह एक सिंथेटिक ऑयल है जो कि नॉर्मली Activa में यूज़ किया जाता है। तो अब हम ऑयल को इसमें पोर करने जा रहे हैं। आप ऑयल का कलर देख सकते हैं, ये नया ऑयल जो हम, जो हम डाल रहे हैं, इससे आप पुराने ऑयल को कंपैरिजन कर सकते हैं कि पुराना ऑयल कितना ख़राब हो चुका था और गाड़ी को कितनी ज़रूरत थी सर्विस की, Engine Oil चेंज करवाने की। तो आप देख सकते हैं इसका कलर कितना ब्राइट है। आप honda Activa में सेमी सिंथेटिक ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, वो थोड़ी सी सर्विस ज़्यादा देता है, अबाउट 7500 किलोमीटर चलता है। तो आप ये देख सकते हैं हमने ऑयल फिल कर दिया है और फिलर कैप को लगा दिया है। और ये पुराना ऑयल आप देख सकते हैं कितना ख़राब हो चुका था। तो देखते रहिए the Throttle Customs. Engine assemble and disassemble course के लिए आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इस कोर्स में आपको 100% प्रैक्टिकल वर्किंग सिखाई जाएगी।